Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं about Nifty Bank Nifty analysis for 25 July 2023. First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number given है। क्या क्या डिस्कस करेंगे, FII DII का data, then chart, then option chain, then strategy, ठीक है, और फिर कंक्लूजन, ठीक है। सो, सबसे पहले uh, बात कर लेते हैं about big player data. Big player data क्या है कि FII ने जो कैश मार्केट में 82 करोड़ की, केवल 82 करोड़ की सेलिंग की है और DII ने अराउंड 934 करोड़ की बाइंग की है, ठीक है। बट मार्केट में प्रॉफिट थोड़ा नीचे गिरा था वो, और इम्पोर्टेंट लेवल यानी काफ़ी दिनों से अगर हम बात कर रहे थे तो Nifty के लिए छः सौ नब्बे की बात कर रहे थे कि वो टूटेगा तो नीचे जाएगा, बट वो टूटा आज नीचे क्लोजिंग भी दी, बट ये डेटा उसको सपोर्ट नहीं कर रहा है ना, उस बियरिशनेस को ये डेटा सपोर्ट नहीं कर रहा। सो कल आप देखना कि मार्केट अगर गैप अप ओपन होता है या गैप डाउन ओपन होता है तो हो सकता है एक बाइंग आपको देखने को मिले। क्यों बोल रहा हूँ मैं ये, क्योंकि फ्यूचर में भी बाइंग है 300 करोड़ की FII की, स्टॉक फ्यूचर में भी बाइंग है और इन, इंडेक्स ऑप्शन में सेलिंग है, ठीक है। तो ये तीनों डेटा पॉजिटिव हैं मार्केट के लिए। एंड मार्केट आज रेड में क्लोज हुआ है, बट हाँ हो सकता है कल मार्केट 690 लेवल के ऊपर निकले और फिर एक अच्छी खासी Rally आपको देखने को मिले, ठीक है। सो, इस टाइप से आप प्लान कर सकते हो इस डेटा के अकॉर्डिंग। डेटा कम्प्लीटली बुलिश है, जो इम्पोर्टेंट लेवल टूटे हैं उसमें इस डेटा के साथ टूटे हैं तो ये वॉल्यूम काफ़ी कम है ना, देखा जाएगा फिर कल। यहाँ अगर बात करें तो डेटा इज़ बुलिश। नेक्स्ट बात कर लेते हैं चार्ट की। ये डे चार्ट है Nifty का, Nifty का डे चार्ट है। आ, हमने बात की थी, डेली एनालिसिस हो ही रही है ना, तो हमने बात की थी कि यार ये चैनल सेक्शन है और चैनल सेक्शन अगर ऊपर से यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई तो इस लेवल तक आएगी और ये लेवल टूटा तो फिर नेक्स्ट जो पुराना चैनल था उसको रीटेस्ट करेगा। तो आज एग्जैक्टली वहीं क्लोजिंग दी है, ठीक है। अब क्या है कल के लिए कि यार यहाँ पे एक बाउंस तो बनता है ना, बाउंस तो बनता है। अब कल अगर मार्केट इसके अंदर ओपन हुआ और इसका रेजिस्टेंस फेस किया, इस लाइन को ड्रॉ कर लीजिएगा आप, यहाँ देखो टॉप टॉप और ये टॉप, ठीक है, तीनों टॉप को ड्रॉ ज्वाइन करेंगे तो ये लाइन ड्रॉ हो जाएगी। अब बात करें कि यार ये अगर रेजिस्टेंस बना यानी इसके अंदर खुला मार्केट और इसको रेजिस्टेंस फेस किया तो फिर मार्केट यहाँ तक आने की उम्मीद, बट अगर यहाँ सपोर्ट लिया तो फिर मार्केट में एक Rally आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो चार्ट अभी चार्ट की बात करें तो 746 के ऊपर निकलता है मार्केट, इस लेवल के ऊपर निकलता है तो फिर आपको 833 और फिर 833 के बाद वापस 930 एंड then 990, फिर कंटिन्यूसली आपको Rally देखने को मिल सकती है ना। सो यहाँ इम्पोर्टेंट है, इम्पोर्टेंट सपोर्ट पे है। अगर मैं बात करूँ डेटा अभी तक बुलिश है और चार्ट भी अगर मैं बात करूँ तो भी पॉजिटिव है क्योंकि इम्पोर्टेंट सपोर्ट पे है ना। अगर ये ब्रेकडाउन हो जाता है, इसके नीचे क्लोजिंग देते तो बात अलग थी। और या फिर ये ब्रेकडाउन भी अगर बात करें, ये ब्रेकडाउन भी विद वॉल्यूम होता है, यानी FII मान लो 3000 करोड़ की सेलिंग करते या फिर DIIs इतनी लंबी सेलिंग करते तो बात अलग थी। बट यहाँ पर ऐसा सच कुछ नहीं है, FII ने छोटी सी सेलिंग की, DIIs ने अच्छी खासी बाई बाइंग की है ना, तो उतना सपोर्ट नहीं कर रहा डेटा इसको कि इस ब्रेकडाउन को। तो मे बी ये चांसेस है कि यार ये जो ब्रेकडाउन हुआ है वो फेक ब्रेकडाउन हुआ ना। तो कल देखना अगर मार्केट वापस इस लेवल के ऊपर आता है, कंसोलिडेट करता है, तो आपको ऊपर की जर्नी देखने को मिल सकती है। अदरवाइज आज के लो के नीचे आप बेरिश हो सकते हो ना, बट सुबह नहीं, सुबह एक घंटे के बाद, यानी सुबह टेन ए एम के बाद। यानी अगर बियरिश होना है तो दस बजे के बाद होना, अगर दस बजे के बाद इस लेवल को फिर तोड़े तो, है ना। और बुलिश होना है तो हाँ सुबह इसका एसएल लेके आप सुबह हो सकते हो, ठीक है। सो दैट्स अबाउट सिनेरियो। अगर इसके अंदर फंसता है तो फिर यहाँ तक की प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है इन Nifty, ठीक है। तो लेवल कौन से इंपॉर्टेंट है, नीचे अगर बात करें तो अगर छः सौ पैंसठ जो आज क्लोजिंग है उसके नीचे सर्वाइव करता है दो तीन मिनट भी, तो आपको 600 के लेवल इजीली देखने को मिलेंगे। बट हाँ, और 600 के लेवल के बाद आपको उन्नीस पाँच सौ बीस तक के लेवल, ये भी ब्रेकडाउन होता है तो फिर उन्नीस पाँच सौ बीस तक के लेवल आपको देखने को मिलेंगे। बात कर लेते हैं हम नेक्स्ट Banknifty की। बैंक, अच्छा हाँ, Nifty में एक और चीज़ जो मुझे लग रहा है, ठीक है, उसमें क्या है, देखो ये अगर मैं देखूं ये कर्व है, है ना, इस लाइन की बात करें तो इस लाइन पे पहले इस टाइप से गया, अब इस टाइप से वापस आया, तो यहाँ पर एक रिटेस्ट तो बनता है। और अगर ये फेल हुआ तो फिर आपको यहाँ तक की प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो क्लियर रखना, अगर ये फेल होता है तो आपको 520 तक की प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है ना। इसके नीचे सर्वाइव करता है, ये रेजिस्टेंस फेस होता है तो आपको अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। बात कर लेते हैं अब Banknifty की। Banknifty में भी क्या सिनेरियो अगर आप देखेंगे, ये कर्व बना एंड ऊपर गया और वापस वहीं आ गया, यानी इस लाइन के रेस्पेक्ट में अगर देखें तो जैसा यहाँ कर्व था वैसे ही वहाँ कर्व बन गया, है ना। अब ये लेवल ही भी यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, कौन सा, forty five thousand eight fifty eight. अगर एट फिफ्टी टूटता है और यहाँ सर्वाइव करता है ना, पंद्रह मिनट की दो कैंडल सर्वाइव करेगी तो फिर मान के चलना कि अच्छी खासी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी। बट यहाँ पर भी बाउंस के उतने ही चांसेस हैं जितने इसके टूटने के। बट लेवल के हिसाब से टूटने और बाउंस के बराबर चांस है। बट दूसरी बात करूँ कि यार डेटा के हिसाब से तो बाउंस के चांसेस ज़्यादा है, है ना। सो यहाँ पर अगर हम देखें तो 920 से 251 तक की Rally एक आपको देखने को मिल सकती है अगर लेवल इसका हाई टूटा तो, ठीक है। इस ग्रीन कैंडल का हाई टूटा तो आपको ये लेवल देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है कल गैप अप ही ओपन हो, क्योंकि यूएस मार्केट तो फुल ग्रीन में है ना, वहाँ पर कोई बेरिशनेस नहीं है। हमारे मार्केट में थी, आ, देखते हैं कल क्या होता है। बट हाँ, ये चार्ट भी ये है कि इम्पोर्टेंट सपोर्ट पे बाउंस के चांसेस अच्छे खासे हैं। हाँ, ऊपर दो सौ इक्यावन, पाँच सौ दस एंड उससे ऊपर छियालीस आठ सौ, ये लेवल है जो इस वीक में अगर ऊपर Rally की तो छियालीस आठ सौ तक की Rally आपको देखने को मिल सकती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं नीचे की साइड, तो अगर आठ सौ अट्ठावन टूटता है तो पाँच सौ नब्बे एंड then three twenty तक के टारगेट आपको नीचे की साइड देखने को मिल सकते हैं। So that's about bank nifty chart. बात कर लेते हैं Option Chain की। Option Chain क्या इंडिकेट कर रहा है, वहाँ तो दोनों तरफ यही है, डेटा बुलिश है और आपका चार्ट सपोर्ट पे, तो बाउंस के चांसेस थोड़े ज़्यादा है ना। अब बात कर लेते हैं Option Chain की। छः सौ बहत्तर पे बंद हुआ है। देखो नीचे की साइड अगर हम बात करें सबसे पहले रेजिस्टेंस की, तो 800 पे अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, 900 पे अच्छा खासा रेजिस्टेंस है, देन 700 पे भी अच्छा खासा रेजिस्टेंस है। एक करोड़ से ऊपर नौ आठ सौ नौ सौ पे और 90 लाख के अराउंड 700 पे रेजिस्टेंस है। नीचे अगर हम सपोर्ट देखें तो 500 पे अच्छा सपोर्ट है, अच्छा तो नहीं है बट हाँ है सपोर्ट। सात सौ पे अच्छा सपोर्ट है ना, छः सौ बहत्तर, छः सौ सत्तर पे बंद हुआ है और सात सौ पे अच्छा सपोर्ट है। और देखने वाली बात इंपॉर्टेंट क्या है कि हाँ आठ सौ वाले भी बैठे हुए हैं, है ना, तो ये भी एक बुलिश साइन है। एड नहीं हुए लेकिन जो थे वो बैठे हुए हैं, वो निकल नहीं रहे, ठीक है। तो यहाँ पर भी चांसेस हैं कि मार्केट थोड़ा पुल बैक करे। जबकि अगर नीचे की बात करूँ तो देखो छः सौ बहत्तर पे बंद हुआ है, लेकिन यहाँ इन द मनी बारह तेरह चौदह तीन लाख उन्नीस लाख दो लाख, ठीक है। यहाँ अगर हम बात करें डेढ़ सौ पॉइंट दूर, छः सौ सत्तर से एक सौ तीस पॉइंट दूर भी छियासठ लाख लोग बैठे हुए हैं, सेलर छियासठ लाख बैठे हुए हैं। तो यहाँ अगर मैं बात करूँ तो डेटा इज बुलिश। अब बात कर लेते हैं, यानी Option Chain इज बुलिश है ना। अब बात कर लेते हैं इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस सपोर्ट हो ही गया, कहाँ हम बाय कर सकते हैं Nifty में और कहाँ हम सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट अगर हम बात करें नीचे मार्केट गिरता है तो 550 से 500 के लेवल के नी पे आप यहाँ बाय कर सकते हो, ठीक है। ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं, 480 का stop loss is sufficient for this, ठीक है। ऊपर की बात करें और 440 अगर थोड़ा आप ज़्यादा कर सकते हैं तो 440, इससे नीचे मत रुकना है ना, 440 इज़ लास्ट. ऊपर की बात करें तो कहाँ हम सेल कर सकते हैं, तो देखो ये इतनी बड़ी अमाउंट में बैठे हैं, इतने बड़े सेलर बैठे हैं कि अगर मार्केट ऊपर जाने लगा तो इन्हें एग्जिट मारना पड़ेगा और फिर मार्केट को काफ़ी ऊपर तक जाना पड़ेगा, है ना, क्योंकि ये एग्जिट मारेंगे कैश मार्केट में बाय करेंगे तो मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हम सेल ऑन राइज नहीं करें, हाँ बाय ऑन डिप कर सकते हैं, यहाँ कर सकते हो आप बाय ऑन डिप 600 पे भी ट्राई कर सकते हो एग्रेसिवली, नहीं नहीं एग्रेसिव हो तो 600 पे ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ओके, अगर 700 के ऊपर आपको सर्वाइव होता दिखे तो यहाँ पर भी कॉल ही बनेगा, ठीक है, जो, जो आज का लो है वो एस एल हो गया, है ना। तो यहाँ अगर सर्वाइव होते हुए दिखे तो भी कॉल ही बनेगा। ओके, सो, अ, बस इतना ही है, है ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं option chain of bank Nifty नौ सौ तेईस, forty five thousand nine twenty के अराउंड इसने क्लोजिंग दी है। एंड अगर बात करें तो यहाँ forty forty five thousand nine hundred पे forty one lakh and forty lakh, है ना, फोर्टी सिक्स थाउजेंड पे, ठीक है, forty lakh, forty lakh around, option writers बैठे हैं, दोनों इक्वल हैं। ऊपर की साइड, साइड अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें तो छियालीस दो सौ अट्ठाईस एंड देन छियालीस पाँच सौ तेईस, ठीक है, तेईस लाख यहाँ बैठे हैं, अट्ठाईस लाख यहाँ बैठे हैं। सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट देखो यहाँ पर अगर मैं देखूँ पैंतालीस पाँच सौ पे पहला सपोर्ट है एंड उसके बाद यहाँ कोई दिख ही नहीं रहा, ठीक है। यानी अगर ये लेवल सर्वाइव हुआ तो ये आके ऊपर बैठ जाएंगे, बट अगर ये लेवल सर्वाइव नहीं हुआ इन bank Nifty, Nifty की बात अलग है, Bank Nifty की बात अलग है। Bank Nifty में अगर 900 सर्वाइव नहीं हुआ तो आपको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी पैंतालीस पाँच सौ से छः सौ तक की, है ना, यानी यहाँ कहीं आके आपको कॉल बाय का चांस मिलेगा, ठीक है। इसके नीचे फोर्टी फाइव थाउजेंड पे आपको कॉल बाय का चांस मिलेगा, ठीक है, बट यहाँ आप कॉल बाय का चांस एक बनता है। अ, पुट के लिए अगर हम देखें लेवल तो यहाँ पर आपको पुट का इसमें चांस मिलेगा, Nifty में नहीं है ना, यहाँ पर एक पुट का चांस मिलेगा विद फिफ्टी पॉइंट्स एस एल, है ना, ज़्यादा नहीं लेना, पचास पॉइंट का एस एल, डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट। यहाँ कॉल बाय करोगे पचास पॉइंट का एस एल, डेढ़ सौ पॉइंट का टारगेट, यानी लोअर लिमिट्स है, ठीक है, तो इससे ज़्यादा नहीं। एंड, uh, अच्छा हाँ, बस यही है, और कुछ है इम्पोर्टेंट इसमें नहीं, इसमें कोई इम्पोर्टेंट चीज़ें नहीं है। यहाँ देखो कुछ भी इतना मार्केट गिरने की सोच रहा है, बट यहाँ अभी तक राइटर्स आके नहीं बैठे, यहाँ पर भी राइटर्स नहीं बैठे हैं ना, तो ये तो काफ़ी चौपी है, ये फंसने के फिराक में ना। Nifty आपका फिर भी ट्रेंडिंग हो सकता है, Bank Nifty में दिक्कत है, ठीक है, यहाँ पे यहाँ फंसने के अभी चांसेस हैं, हो सकता है कल परसों कुछ डेटा बिल्ड हो, ठीक है। ओके, अच्छा हम करने क्या वाले हैं, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि, अ, मार्केट का लग रहा है कि बुलिश हो सकता है, हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता है ना, सेवेंटी एटी परसेंट हाँ हो सकता है ऐसा, है ना, कि बुलिश हो सकता है। बुलिश हो सकता है मतलब, अ, थर्सडे तक, तक क्या ये एक दो परसेंट मूवमेंट दे सकता है, पॉसिबल है Nifty के लिए कि एक दो परसेंट मूवमेंट दे दे, ठीक है। अगर हम बात करें मार्केट जो क्लोज हुआ है दैट इज़ nineteen thousand six seventy, ठीक है, सिक्स सेवेंटी है ना, सेवन हंड्रेड के अराउंड। और अगर मैं बात करूँ कि यार वन परसेंट का मतलब होता है कि नाइनटीन थाउजेंड दो सौ पॉइंट जोड़ देता हूँ मैं इसमें, तो एट सेवेंटी, ठीक है, वन परसेंट का मतलब एट सेवेंटी। तो अगर थर्सडे तक एट सेवेंटी पे भी जाएगा तो भी आपको यहाँ प्रॉफिट दिखेगा। अब इसमें करना क्या है, इसमें मैं फ्यूचर बाय कर रहा हूँ, ठीक है। वन लोट है, पच्चीस हज़ार का मार्जिन लग रहा है, यानी पच्चीस नहीं तो तीस पैंतीस लगेगा, दिखाता ये पच्चीस है तो थोड़ा हर ब्रोकर अलग अलग चार्ज करता है, तो पच्चीस हज़ार का मार्जिन लगेगा। क्या करना है, सत्ताईस जुलाई का फ्यूचर आपको बाय करना है, यानी हमें बाय करना है, एंड उन्नीस आठ सौ पचास का पी हम बाय करेंगे, आठ सौ पचास का पी और सत्ताईस जुलाई का फ्यूचर बाय करेंगे, दोनों चीज़ें बाय कर रहे हैं, ठीक है। अब होगा क्या कि अगर मार्केट ऊपर गया, मार्केट पहले नीचे की बात कर लेते हैं, लो साइड की, है ना, मार्केट अगर नीचे गया तो क्या होगा, जितना ये फ्यूचर नीचे जाएगा उतना ही ये भी नीचे जाएगा, है ना। और अगर थोड़ा सा डिफरेंस आएगा दस पंद्रह पॉइंट का, तो मैक्सिमम लॉस जो है वो एक लोड पे आपका तेरह सौ अस्सी रुपये का बनेगा, ठीक है। अभी जो प्रीमियम है उसके हिसाब से तेरह सौ अस्सी रुपये का लॉस बनेगा, दोनों ही सेम डे एक्सपायर्ड हैं तो इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, ठीक है। मैक्सिमम गेन की बात करें कि गेन कितना हो सकता है, तो अगर मार्केट आठ सौ अठहत्तर यानी इस लेवल के ऊपर जाता है, यानी वन परसेंट से ज़्यादा कुछ भी मूवमेंट देता है वो सब आपका है। अब इसमें एक में बेनिफिट कितना हो सकता है, तो कितना भी हो सकता है ना, जितना फ्यूचर आप बाय कर रहे हो तो फ्यूचर में कितना भी हो सकता है। डर क्या रहता है कि यार हमारा लॉस कितना हो सकता है, तो लॉस यहाँ फिक्स है तेरह सौ अस्सी रुपये। अगर मार्केट अपवर्ड ट्रेंड में आया और दो परसेंट में मूवमेंट दे दिया तो आपके दो सौ पॉइंट मल्टीप्लाई बाय फिफ्टी, ठीक है, यानी दस हज़ार रुपये बनेंगे, ठीक है। सिमिलर वे में अगर तीन परसेंट गया, चार परसेंट गया, अब एक दिन की नहीं बोल रहा मैं, है ना, मैं बात कर रहा हूँ थर्सडे तक की, यानी ट्यूसडे वेंसडे थर्सडे तीन दिन का मूवमेंट, ठीक है। तो इस वे में ये है मैक्सिमम लॉस ये है। तो ये लॉस अगर आपको लगता है कि हाँ ये रीजनेबल है, हम ले सकते हैं, तभी एंट्री करना, अदरवाइज नहीं करना। बट हाँ इस टाइप से आप स्ट्रेटजी बिल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो मैक्सिमम लॉस तेरह सौ अस्सी है, बेनिफिट जितना ऊपर जाएगा उतना रहेगा, नीचे कितना भी जाए सर ये लॉस बढ़ सकता है, नहीं बढ़ सकता। क्यों? क्योंकि ये अगर मान लो उन्नीस हज़ार पे भी बंद हुआ तो ये छः सौ इक्यासी पॉइंट का आपको लॉस देगा, ये उन्नीस हज़ार पे बंद होगा तो आठ सौ पचास पी की वैल्यूज़ क्या होगी, आठ सौ पचास, है ना, एक सौ छियानवे आठ सौ पचास होगी, तो आपको लॉस नहीं होगा। ये छः सौ इक्यासी का लॉस देगा, वो आठ सौ पचास का, आठ सौ पचास माइनस दो सौ कर देता हूँ तो वो आपको छः सौ रुपये का बेनिफिट दे देगा। मतलब जो मैक्सिमम लॉस है वो यही पॉइंट्स है, है ना, ये भी ज़्यादा बता रहा हूँ क्योंकि दो सौ कर दिया है ना, तो मैक्सिमम लॉस आपका यही है सेवेंटी फाइव पॉइंट्स, इससे ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है। चाहे ये मार्केट अट्ठारह हज़ार चला जाए, लेकिन मैक्सिमम लॉस यही रहेगा।
ऊपर जाने पे मैक्सिमम बेनिफिट की कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। जैसे हम बात करें दस परसेंट नीचे चला जाए, ऐसे ही अगर दो दो परसेंट ऊपर चला जाए तो मैक्सिमम बेनिफिट की कोई लिमिट नहीं। तो इस वे में स्ट्रेटजी है। फिर क्लियर कर देता हूँ, जो इस लॉस को लेने को तैयार हो एक लोट में वही ट्रेड लेना, अदरवाइज नहीं लेना, ये लर्निंग पर्पस है ना। सो आई होप यहाँ तक चीज़ें क्लियर होगी। अगर क्लियर है तो please like, share, subscribe, comment. Conclusion क्या है? कंक्लूजन ये है कि मार्केट अच्छे खासे सपोर्ट पे और जो FII DII का डेटा है वो बुलिश है। Option Chain में भी पुट राइटर ऊपर बैठे हुए हैं अच्छी खासी क्वांटिटी में, तो वो नहीं निकल रहे हैं ना, और नीचे उतने स्ट्रांगली कॉल राइटर नहीं आ रहे, तो वो भी बुलिश है, ठीक है। तो डेटा और ये सब चीज़ें बुलिश हैं, बट सेकंड ट्वेंटी परसेंट क्या चांसेस रहते हैं, कुछ भी हो सकता है, मार्केट है, है ना, नीचे गया, फंसा लिया लोगों को और इन्होंने अपनी क्वांटिटी कॉस्ट टू कॉस्ट निकाली और सेल कर दी, ठीक है। तो वो चांसेस भी होते हैं, तो ट्वेंटी परसेंट वो भी होता है। एट्टी परसेंट डेटा वर्क करता है, बट डेटा बड़ा गैप अप हो गया। अब आप सोचो सर बुलिश बोला था तो बुलिश ही हो गया, नहीं, बुलिश कब तक, वो गैप अप उनका बेनिफिट हो गया, अब वो कुछ, अब फिर डेटा नया बिल्ड होगा, है ना। तो अगर मान लो दो सौ पॉइंट का Nifty सौ पॉइंट ऊपर खुल गया या दो सौ पॉइंट ऊपर खुल गया, तो हो गया उनका काम, जो डेटा बिल्ड किया है वो काम हो गया। अब वो नेक्स्ट क्या करेंगे वो उन, उस टाइम डिसाइड होगा। तो दिन भर के लिए नहीं होता, उनको बस ऊपर ले जाना है। साइड वे खुला तो ऊपर ले जाएंगे, गैप अप खुला तो हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग कर लें, तो दोनों चीज़ें हैं ना। तो दिन भर के लिए नहीं है डेटा, किसके लिए है, गैप अप गैप डाउन, इन ये, ये चीज़ें होंगी। अगर साइड वे होगा तो मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। सो आई होप ये चीज़ें क्लियर होगी। अपर लेवल पे बुलिश मत हो जाना, है ना। सो आई होप चीज़ें क्लियर हैं। So thank you, please like, share, subscribe and comment.